स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट की प्रॉपर्टी क्या होनी चाहिए? फाइव मीटर पर सेकेंड है। अगर इस ब्लॉक को ये वाला लेंथ, मैं आपका physics फैकल्टी, आज हम लोग constraint motion के बारे में स्टडी करेंगे जो एनएलएम से पहले पढ़ा जाता है। वैसे एनएलएम के में भी हम लोग इसको स्टडी कर सकते हैं, लेकिन एनएलएम से पहले अगर हम लोग इनकी स्टडी कर लेते हैं तो थोड़ा सा हमें आसान हो जाता है एनएलएम को पढ़ना। तो constraint motion की बात करते हैं। तो constraint motion बेसिकली क्या होता है? ऐसा motion जो कंस्ट्रेन हो। कंस्ट्रेन मतलब क्या? प्रतिबंध हो, प्रतिबद्ध मतलब अगर हम कहा जाए तो सभी लोग अपने आ, मतलब डेली लाइफ में कहीं ना कहीं पर प्रतिबद्ध होते हैं, कंस्ट्रेन होते हैं। जैसे मुझे सुबह साढ़े सात बजे स्कूल से जाने हैं, ये कंस्ट्रेन है। इसी तरह से physics में भी एक चीज़ एक आया जिसे कोई constraint motion के नाम से जाना गया और उसमें एक रिलेशन रिलेशन लिया गया। जैसे मान लेते हैं कि कंस्ट्रेंट की बात किया जाए तो अगर सपोज करें मैं आपसे पूछूं कि मान लेते हैं ए ब्लॉक है और दूसरी ब्लॉक बी है, अगर बी की वेलोसिटी मान लेते हैं फाइव मीटर पर सेकंड से जा रही है, अगर मान लो इस तरह से हमने इसको डाल दिया, तो मैं आपसे अगर पूछूं कि what is the velocity of A, तो आप क्या कहोगे? तो आप ऑब्वियसली बात कहोगे कॉमन सेंस है कि सर ए की वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए, फाइव मीटर पर सेकंड होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए? आपने कैसे बताया? आपने ये सोचा कि अगर फाइव मीटर पर सेकंड से बी जा रही है तो ए भी कितना से जाना चाहिए, ए, ए भी फाइव मीटर पर सेकंड से जाना चाहिए। अगर ये फाइव मीटर पर सेकंड से नहीं गया तो ये क्या हो जाएगा, ब्रेक डाउन हो जाएगा, और ये ब्रेक डाउन हो जाएगा तो ये कंस्ट्रेंट नहीं होगा। इसका मतलब अगर ए को और बी को साथ साथ चलना है, अगर ए और बी को साथ साथ चलना है तो it means that कि ए की velocity must be equal to five metre per second, otherwise वो स्ट्रिंग क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। समझ में आ रहा है? इसका मतलब ये आपने कैसा सोचा, आपने ये बातें कैसे सोचे? आपने ये सोचा कि भाई अगर ये फाइव मीटर पर सेकंड से जा रहा है तो ए का भी फाइव मीटर पर सेकंड से जाना कंपलसरी है, अगर ये दोनों साथ साथ जाएंगे। अगर ये साथ साथ जाएंगे तो इसमें स्ट्रिंग के एवरी पॉइंट पे वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। इसका मतलब स्ट्रिंग की कुछ ना कुछ प्रॉपर्टी होगी, जो प्रॉपर्टी क्या होना चाहिए, कंटेन होना चाहिए, हमेशा वो चीजें फॉलो होना चाहिए। अगर ये स्ट्रिंग की प्रॉपर्टी अगर वो आ, मतलब फॉलो नहीं करेगा तो ये ऐसी चीजें नहीं होंगी। इसका मतलब कि जब ये constraint motion पढ़ा गया तो constraint motion बेसिकली दो चीजों पे होता है, एक होता है स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट और एक होता है wedge, wedge constraint. String constraint और वेज कंस्ट्रेंट। स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट पे पहले पहले हम लोग डिस्कशन करते हैं स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट। स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट की प्रॉपर्टी क्या होनी चाहिए कि जो भी स्ट्रिंग लेके, सपोज करें कि आपको एक रस्सी ले लो, रस्सी ले लो या कुछ भी ले लो, एक धागा ले लो, कुछ भी ले लो और उसको पकड़ो और पकड़ के इसको खींचो, तो खींचो, जब ये खींचोगे तो इसके बीच में क्या होगा, टाइट होंगे।
जैसे ही तुम इसको खींचोगे तो इसमें क्या हो जाएगा, दोनों में टाइटनेस आ जाएगा, ठीक है। तो पहला तो ये होना चाहिए कि ये इनएक्सटेंसिबल होना चाहिए। इनएक्सटेंसिबल, इनएक्सटेंसिबल का मतलब क्या हुआ कि जब भी मैं इसे खींचूं तो ए, वो हमेशा ए और बी के बीच का डिस्टेंस हमेशा कैसा होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए, वेरिएबल नहीं होना चाहिए। मतलब क्या कि जैसे मैंने खींचा, रबर की तरह नहीं होना चाहिए कि मैंने खींचा और ये यहाँ तक आ गया, ऐसा नहीं होना चाहिए, इनएक्सटेंसिबल होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, इनएक्सटेंसिबल, मतलब कि जब भी मैं इसे खींचूं तो ये कांस्टेंट हो, इसकी जो भी रस-, रस्सी की जो वेलो-, अ, डिस्टेंस होगा वो हमेशा कैसा होगा, कांस्टेंट होगा, ठीक है। तो ये पहला क्या होना चाहिए, इनएक्सटेंसिबल, पहला प्रॉपर्टी ये होना चाहिए। दूसरा क्या होना चाहिए, जब भी ये लगाएंगे, अ, जब भी हम ये, अ, स्ट्रिंग लेंगे तो स्ट्रिंग ऐसा लेंगे, हम मान लेंगे कि उसकी वेलोसिटी कितनी है, अ, सॉरी उनकी मास कितना है, मतलब जीरो, मतलब नेग्लिजिबल, मासलेस है। सपोज करो कि मैं कोई स्ट्रिंग लेता हूँ, बहुत ही पतला धागा लेता हूँ, तो उसको हम लोग कन-, मान लिया कि इसकी जो मास है वो कैसा है, बहुत ही कम है, बहुत ही कम, मतलब तो इसका मतलब हम नेग्लिजिबल मानते हैं इसको, ठीक है। लेकिन जब हम मोटी रस्सी लेंगे तो उसका कुछ मास कंसीडर करते हैं, फिर उसका टेंशन आता है। जब हम nlm में स्टार्ट करेंगे तो इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। अभी जो पहले हम जो स्ट्रिंग ले रहे हैं वो स्ट्रिंग कैसा हो, इनएक्सटेंसिबल हो। दूसरा कैसा हो, मासलेस हो। और तीसरा जो हो, जब भी हम ये मतलब एक ब्लॉक को दूसरे ब्लॉक के साथ रखें तो ये हमेशा कैसा होना चाहिए, टाइट होना चाहिए। कैसा होना चाहिए, टाइट होना चाहिए, तभी ये चीजें फॉलो होगी। अगर ये तीन प्रॉपर्टी जिन भी स्ट्रिंग, स्ट्रिंग में होंगी वो कैसा होगा, उसके एवरी पॉइंट पे इसकी वेलो-, अ, इसकी वेलोसिटी कैसी होगी, सेम होगी। जैसे अगर फॉर एग्जांपल की बात किया जाए तो पहला देखते हैं हम लोग, मान लेते हैं कि इसने एक ब्लॉक ये लिया, दूसरा ब्लॉक ये लिया और उसको मैंने ये टाइट कर दिया। तो अगर ये टाइट है तो सपोज करो कि इस पॉइंट और इस पॉइंट, या सपोज करो मैं ऐसा देखते मान लेते हैं कि एक स्ट्रिंग लिया, स्ट्रिंग पे मैंने वेलोसिटी ऐसा दिया, ऐसा थोड़ी ना कि अलॉन्ग लाइन भी दे सकते हैं, ऐसा भी दे सकते हैं। मान लेते हैं ये थीटा एंगल वन है, थीटा वन, इसकी वेलोसिटी वी वन है, इसको वी टू है, इसका एंगल थीटा टू है, मान लेते हैं ये वेलोसिटी वी टू है। ऐसा हमने वेलोसिटी दे दिया एक स्ट्रिंग पे। अब, अब देखा गया ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, इस वी के दो कंपोनेंट होंगे, ये बात आप क्लियर है। क्यों? क्योंकि आप जानते हो कि अगर मान लेते हैं वेक्टर में आपने पढ़ा होगा कि अगर मान लेते हैं ये वेलोसिटी ये इसकी एक मेन डायरेक्शन में है, तो इसको अगर मान लो रिजॉल्व किया जाए तो इसको थीटा और ये कंपोनेंट परपेंडिकुलर एक दूसरे के होंगे और इसका एंगल और ये कितना हो जाएगा वी कॉस थीटा, इसका एक कंपोनेंट ये कितना हो जाएगा वी साइन थीटा दूसरा कंपोनेंट। ये बात क्लियर है। उसी तरह से इस वी वन के रिजल्टेंट को हम रिजॉल्व करेंगे। रिजॉल्व किया मैंने, एक डायरेक्शन ये हो गया वी वन साइन थीटा और ये वन कितना हो गया वी, वी वन।
V one cos theta, इस डायरेक्शन में आ गया we one cos theta. उसी तरह से यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा we to sine theta और ये कितना हो जाएगा V one V two V two V two cos theta. ऐसा इसकी वेलोसिटी हो जाएगा पॉइंट ए और पॉइंट बी का। अगर ये स्लाइड नहीं करे, अगर ये स्लाइड ना करे तो इनके बीच की डिस्टेंस कैसी होगी, कांस्टेंट होगी, मतलब डिस्टेंस बिटवीन ए बी कैसा होगा, हमेशा कांस्टेंट रहेगा। ये बात तो क्लियर है। अगर डिस्टेंस बिटवीन टू ए, ए और बी अगर कांस्टेंट रहेगा, इसका मतलब है कि velocity of, velocity along the string, velocity along the string will be क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। अगर ये डिस्टेंस चेंज ना हो, ना ये क्या हो, ना ये बड़ा हो और ना ही ये छोटा हो, ना स्लैक करे ना स्ट्रेस करे, तो अगर मान लो ऐसा ना करे और ये कांस्टेंट रहे तो इसका एक ही पॉसिबिलिटी केस बन सकता है, बन सकता है कि velocity of A equal to क्या होना चाहिए, velocity of B along the string, मतलब V one cos theta equal to क्या लिख सकते हैं, अगर ये थीटा वन मैंने मान लिया, ये थीटा वन, ये थीटा वन, ये थीटा अगर टू मान लिया तो ये थीटा टू, ये थीटा टू, तो V one cos theta one equal to V two cos theta. ये एक रिलेशन स्टेबलाइज किया जाता है स्ट्रिंग के बीच में। अगर स्ट्रिंग टाइट हो, मासलेस हो और इनएक्सटेंसिबल हो तो दोनों बीच, तो किसी भी स्ट्रिंग के दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस हमेशा कांस्टेंट होगा, तो इन दोनों पॉइंट की वेलोसिटी कैसी होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। बात समझ में आ गया। तो हमने एक चीज सीखा यहाँ पे, if, if string is massless, inextensible and, uh, and, uh, ऐसे बोल सकते हैं कि if the, uh, if, uh, string is inextensible, massless, then between two point distance is constant, so velocity along the string is same. बात समझ में आया कि velocity along the, velocity along the string is same. बात समझ में आया। तो इस तरह से इस पे हम देख सकते हैं कि इन पे बहुत सारे क्वेश्चंस भी बनते हैं, एनएलएम में बनते हैं और आगे भी चल के आपको देखा जाएगा रिलेटिव motion के भी कुछ क्वेश्चंस इसमें हम लोग देखते हैं। जैसे सपोज करें, मान लेते हैं कि इनसे पहले स्टार्ट, इन पे और क्वेश्चन करने से पहले हम थोड़ा सा एक छोटा सा टेंशन के बारे में बात कर लेते हैं कि मान लेते हैं कि ये ब्लॉक ए है और दूसरा ब्लॉक बी है। मान लेते हैं ये ब्लॉक ए है, दूसरा ब्लॉक बी है, इन दोनों के बीच में लगने वाला ये स्ट्रिंग है। तो स्ट्रिंग के कारण इस पे क्या लगेगा, एक फोर्स लगेगा। अगर मान लो कि इसको मैं इधर फोर्स लगाया तो इसके बाद कुछ वेलोसिटी आया, तो ये फोर्स लगाया तो इसे ब्लॉक क्या करेगा, स्ट्रिंग पे फोर्स लगाएगा, स्ट्रिंग क्या करेगा, ब्लॉक पे फोर्स लगाएगा। उसी तरह से यहाँ पे ए ब्लॉक स्ट्रिंग पे लगाएगा, उसी तरह से बी ये स्ट्रिंग भी ए पे लगाएगा। लगाएगा नहीं लगाएगा? लगाएगा, हंड्रेड परसेंट लगाएगा। तो हंड्रेड परसेंट जब ये फोर्स लगाएगा तो फोर्स बेसिकली होता क्या है? तो फोर्स बेसिकली ये तीन चीजें होते हैं किसी भी फोर्स के पास। एक होता है मैग्नीट्यूड, एक होता है डायरेक्शन और तीसरा होता है point of application. Point of application, इसकी बात हम लोग रोटेशन motion में डिटेल में चर्चा करेंगे। सपोज करो आप बोलोगे सर ये तीनों की जरूरत कैसी है। अगर सपोज करो मैंने बोला फाइव न्यूटन फोर्स लगाओ, तो आपने बोला मैग्नीट्यूड कितना है फाइव न्यूटन, किस डायरेक्शन में? डायरेक्शन जरूरी है, राइट या लेफ्ट। मान लेते हैं कि एक ब्लॉक है, इसमें आपने मैंने बोला आपको कि भाई ये मास इसका एम है, इस पे फोर्स लगाओ, तो फोर्स किधर लगाए सर? राइट में लगाओ, राइट में लगाओ। कितना न्यूटन लगाए सर? फाइव न्यूटन लगाओ, फाइव न्यूटन लगा दिया हमने फोर्स। क्लियर है? जब ये फाइव न्यूटन फोर्स लगाए तो इसके पास क्या है? मैग्नीट्यूड है एज वेल एज डायरेक्शन है, लेकिन पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन ही बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर ये सपोज करो एक ग्लास ले लेते हैं या एक रॉड ले लो, सपोज करो रॉड के अगर मैं मिड में अगर फोर्स लगाऊं तो ये कैसा motion करेगा? अगर सपोज करो, या थोड़ा सा ये इसको सोचने से पहले एक थोड़ा सा ये देखो, मान लो ये ग्लास ले लेते हैं, ग्लास ले लिया, अगर ग्लास को मैं यहाँ फोर्स लगाऊं तो ये कैसा करेगा? अगर धीरे धीरे लगाऊं तो ये लीनियर motion टाइप करेगा। अगर मैं यहाँ फोर्स लगाऊं तो ये कैसा करेगा? रोटेशनल motion टाइप का करने लगेगा। तो point of application is very important for कि फोर्स अप्लाई करेंगे, लेकिन सर कहाँ करेंगे, ठीक है। तो point of application very important रखता है रोल कि लीनियर motion करेगा या रोटेशनल motion करेगा। तो इसको डिटेलिंग में हम लोग रोटेशनल motion जब स्टार्ट करेंगे तो उसमें हम लोग उसको पढ़ेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। समझ में आई बात? अगर ये बात समझ में आ गया तो यहाँ पे देखो कि ए ब्लॉक है और ये बी ब्लॉक है, और ए ब्लॉक पे मान लेते हैं कि इन्होंने इस, इस वाले स्ट्रिंग का मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाता हूँ। तो इस वाले का अगर फ्री बॉडी डायग्राम बनाओगे तो देखोगे कि ये ब्लॉक क्या किया, इसको अपनी तरफ खींच रहा है, तो स्ट्रिंग भी क्या कर रहा है, इसको इधर खींच रहा है। उसी तरह से बी ब्लॉक को अगर देखा जाए तो बी ब्लॉक इसको क्या कर रहा है, इधर खींच रहा है, तो उस पर एक स्ट्रिंग किधर लगा रहा है, इधर फोर्स लगा रहा है। तो अगर इसमें देखा जाए तो इस वाले को हम लोग क्या बोलेंगे, force on string due to block. इस बात को समझ में आना चाहिए आपको, ठीक है ना। ये अभी हम एक्शन रिएक्शन जब पेयर पढ़ेंगे तो उसमें भी इस बातों को डिस्कस किया जाएगा। बस अभी थोड़ा सा मैं समझाने के बाद में समझा रहा हूँ इस चीज को कि अगर मान लेते कि किसी भी दो ब्लॉक को एक स्ट्रिंग से बांधा जाए तो उनमें एक टेंशन क्रिएट होता है, वो टेंशन की डायरेक्शन कैसी होती है, ठीक है। तो टेंशन की डायरेक्शन, तो ये दो तरह के टेंशन की डायरेक्शन जो है अब हमेशा कैसा होता है, कंप्रेशन में होता है। जैसे जैसे अगर मान लो कि रबर है, रबर को आपने खींचा तो रबर को जैसे छोड़ोगे तो क्या हो रहा है, कंप्रेस करेगा। इसी तरह से वो अपनी तरफ क्या करता है, एक दूसरे को खींचने की कोशिश करता है। इट मीन्स दैट कि अगर मान लो ए ब्लॉक है और ये बी ब्लॉक है, ये ए ब्लॉक है और ये बी ब्लॉक है, अगर इस ब्लॉक को मैं फोर्स एफ न्यूटन दिया तो इसने क्या किया, इसको एफ न्यूटन दिया तो इसने क्या किया, इसको इधर खींचा, राइट में खींचा। उसी तरह से स्ट्रिंग क्या किया, उसको लेफ्ट में खींचा। उसी तरह से ए ब्लॉक क्या किया, इसको राइट में खींचा और स्ट्रिंग क्या किया, इसको लेफ्ट में खींचा। इस तरह से देखा गया कि ये कंप्रेस करता है एक दूसरे को स्ट्रिंग। तो इस तरह से ये ये हो गया फोर्स ऑन स्ट्रिंग, ये हो गया फोर्स ऑन Force on block due to string. ये बात समझ में आया? ये छोटा सा मैं अभी तुम आपको बताया, क्योंकि अभी जब जैसे हम लोग, अ, nlm पढ़ेंगे तो उसमें टेंशन निकालने के लिए दिया दिया जाएगा, एक्सेलरेशन निकालने के लिए दिया जाएगा, इस तरह से बहुत लॉट ऑफ क्वेश्चंस करने के लिए आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो इस बात को आपको क्लियर होना चाहिए कि कंस्ट्रेन एक प्रतिबद्ध टाइप का motion होता है जो क्या होता है, अपने लिए कंस्ट्रेन होता है। क्या होता है? कंस्ट्रेन होता है। तो मान लेते हैं कि अगर सपोज करें कि अगर दो ब्लॉक को आपस में अटैच किया जाए और उनके बीच के में एक स्ट्रिंग लगा दिया जाए और वो स्ट्रिंग कैसा हो, टाइट हो, तो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कभी भी चेंज नहीं होगा। जब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस नहीं चेंज होगा, इट मींस दैट कि इन दोनों पॉइंट की वेलोसिटी हमेशा कैसा होना चाहिए, सेम होना चाहिए, ठीक है। ये एक प्रॉपर्टी है जो आपको हमेशा याद रखना है। क्लियर है मेरी बात? इसके बेस पे हमने बताया कि टेंशन जो होता है वो इस तरह से होते हैं। मान लेते हैं ए और बी ब्लॉक है, अगर बी ब्लॉक पे मैंने फोर्स लगाया तो इसमें क्या करेगा, उसको अपनी तरफ खींचेगा। तो टेंशन का, टेंशन का जो डायरेक्शन होता है ऑन द ब्लॉक वो हमेशा क्या होता है, इनसाइड, इस तरह से एक दूसरे को खींचते हुए इस तरह से हमेशा रहता है। जैसे मान लो कि ऐसे मैंने किसी ब्लॉक को लटका दिया, ऐसे हैंग कर दिया, तो इसके नीचे क्या लगेगा, एम जी, और उस पर टेंशन का फोर्स किधर लगेगा, ऊपर। ये किस ब्लॉक पर लग रहा है, इस पर लग रहा है, ब्लॉक पर लग रहा है, किसके कारण, स्ट्रिंग के कारण। क्लियर है मेरी बात, समझ में आई बात? ये आगे और चल के हम लोग डिस्कशन करेंगे, लेकिन बेसिकली यहाँ पे आपको इस चीजें समझ में आना चाहिए, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब चलो थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं कि मान लेते हैं कि, उम, इस तरह का एक ट्रायंगल है और इस ट्रायंगल में ये 37 डिग्री, इस वाले वैल्यू को आपको हमेशा याद रखना चाहिए। ये 37 डिग्री है तो ये 3 हो जाता है, ये 4 और इसको 5 मानते हैं, ठीक है। तो tan 37 degree is equal to क्या हो गया, थ्री बाई फोर, और tan 53 degree is equal to क्या हो गया, फोर बाई थ्री। इस वैल्यू को आप हमेशा याद रखेंगे क्योंकि ये physics में बहुत जगह आप लोग को यूज आएंगे, ठीक है। कि अगर मान लेते हैं कि ये 3 है, ये 4 है और 5 है, तो tan 37 degree is equal to three by four, tan 53 degree is equal to four by three. अब इसी के बेस पे क्वेश्चन हम लोग करते हैं। मान लेते हैं सपोज करो कि एक मैंने इस तरह से एक ब्लॉक को लिया और उस ब्लॉक की वेलोसिटी दे दिया इस डायरेक्शन में 10 मीटर पर सेकेंड, क्लियर है। और इसको मैंने एक स्ट्रिंग से जोड़ दिया और स्ट्रिंग से इसको ब्लॉक को लटका दिया, जैसे इस ब्लॉक को।
क्लियर है मेरी बात? अब मान लेते हैं ये ब्लॉक ए है, ये ब्लॉक बी है। आपसे पूछा गया what is the velocity, what is the velocity of B block, कैसे करेंगे? एक मिनट के लिए आप लोग, चलो पहला क्वेश्चन मैं आपको समझा देता हूं, दूसरा क्वेश्चन खुद करने की कोशिश करना आप। मान लेते हैं कि ये ए ब्लॉक है, आपने ये बोला कि सर अगर कोई स्ट्रिंग से अटैच है और ये डिस्टेंस कांस्टेंट है, चेंज नहीं हो रहा, तो इसका मतलब along the line, along the string, along the string velocity क्या होगा, सेम होगा हर एक पॉइंट का। इसका मतलब अगर ये 10 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा है, ये 10 मीटर पर सेकंड से मूव कर रहा है, इसका मतलब इसकी वेलोसिटी यहाँ पे भी कितनी होनी चाहिए, 10 मीटर पर सेकंड। इस पॉइंट पे भी कितनी होनी चाहिए, 10 मीटर पर सेकंड। इस वाले पॉइंट पे भी कितनी होनी चाहिए, 10 मीटर पर सेकंड। इस वाले पे भी कितना होना चाहिए, 10 मीटर पर सेकंड। इस वाले का भी 10 मीटर पर सेकंड, इसका भी 10 मीटर पर सेकंड। और इसकी डायरेक्शन कैसे होगी, हमेशा this type, this, this, this. It means that कि इस पॉइंट पे भी इस ब्लॉक से ये क्या है, स्ट्रिंग अटैच है, तो इस पॉइंट पे भी इस वाले, अ, बी ब्लॉक की वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए, 5 मीटर पर सेकंड। ये बात सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये बात सबको समझ में आ रहा है कि आ रहा है कि अगर स्ट्रिंग टाइट हो और दोनों के बीच में डि-, अ, डिस्टेंस कांस्टेंट हो तो velocity every point on a string along the string क्या होगा, सेम होगा। तो अगर मान लेते हैं यहाँ पे 10 मीटर पर सेकंड है तो यहाँ पे भी कितना होगा, 10 मीटर पर सेकंड, यहाँ पे भी कितना होगा, 10 मीटर पर सेकंड, यहाँ पे भी 10 मीटर पर सेकंड, यहाँ पे भी 10 मीटर पर सेकंड। इसका मतलब अगर इस ब्लॉक से ये अटैच है तो इसकी भी वेलोसिटी कितनी होनी चाहिए, 10 मीटर पर सेकंड। क्लियर है मेरी बात? ठीक है। अब देखो एक चीज थोड़ा सा आपको कॉमन सेंस से सोचना पड़ेगा कि इस ब्लॉक बी की जो वेलोसिटी होगी वो किस डायरेक्शन में होगी, इस बी की फाइनल वेलोसिटी किस डायरेक्शन में होगी, या वो हवा में उड़ेगा? हवा में तो नहीं उड़ेगा, ये बात तो आपको भी समझ में आ रहा है। अगर मान लो कि इसके एक तरफ इधर वेलोसिटी, अ, 5 मीटर पर सेकेंड है, अगर इस ब्लॉक को मैं इधर खींच रहा हूं तो इसका इंटेंशन ऑफ द motion जो है, डायरेक्शन वो कैसा होना चाहिए होगा, ये इधर मान लेते हैं, इधर होना चाहिए, we metre पर सेकेंड से मान लेते हैं कि इधर इसका इंटेंशन ऑफ द motion है। ठीक है। अब मान लेते हैं कि इसके बीच की जो एंगल है वो हमने मान लिया है कि 53 डिग्री है, कितना है, 53 डिग्री है मान लेते हैं। तो अगर मान लेते हैं ये 10 मीटर पर सेकेंड से जा रहा है तो और ये 5 मीटर पर सेकेंड से यहाँ पे इसका एक कंपोनेंट है, तो सपोज कीजिए कि इसका मेन वेलोसिटी कितना है, we metre पर सेकेंड किधर है, लेफ्ट के साइड में। तो it means that अगर मान लो कि मैं तुमसे पहले भी बोला कि अगर किसी की फाइनल वेलोसिटी इधर है तो इस वाले के दो कंपोनेंट बनेंगे जो अलोंग द परपेंडिकुलर होंगे, ठीक है, अलोंग द परपेंडिकुलर होंगे। अगर ये थीटा है तो ये कितना हो जाएगा, we cos theta. अगर ये मान लेते तो ये क्या हो जाएगा, we sine theta. ये बात क्लियर है सबको? इसका मतलब कि अगर मैं तुमसे पूछूं कि इस वाले डायरेक्शन में ये five cos, 5 cos 53 degree होगा या v का एक कंपोनेंट v cos 50 degree होगा, ये मुझे बताओ। अगर इसका नेट वेलोसिटी v इस डायरेक्शन में है, नेट वेलोसिटी कितने है, इधर है, तो इसका मतलब आपको ये समझ में आना चाहिए कि इसका एक कंपोनेंट किस डायरेक्शन में है, 5 के डायरेक्शन में है, है कि नहीं है। अभी हमने इसी बात को डिस्कस किया कि if the resultant vector is v then its one component is v cos theta and v sin theta, it is always perpendicular to v। समझ में आया? ये हमेशा परपेंडिकुलर होगा, ए v cos theta और v sin theta किसके एक आपस में, किस पे, और इसके अलोंग, v के अलोंग, v पे परपेंडिकुलर नहीं, ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर होंगे। इसके जो कंपोनेंट होते हैं वो आपस में कैसे होते हैं, परपेंडिकुलर होते हैं। तो इसका मतलब क्या कि अगर इस डायरेक्शन में है इसकी मेन वैल्यू, तो अगर मान लेते हैं कि इसकी वेलोसिटी, मेन वेलोसिटी कितना है, इस डायरेक्शन में है, तो एक कंपोनेंट ये हो गया और दूसरा कंपोनेंट कैसा होगा, ऐसा होगा, और ये दोनों आपस में कैसे होंगे, परपेंडिकुलर होंगे, होंगे कि नहीं होंगे? तो ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर होंगे। ये भी अगर मान लेते हैं तो इसका एक कंपोनेंट किस डायरेक्शन में होगा, इस डायरेक्शन में हो जाएगा, तो इसका v, तो इसका एक कंपोनेंट इधर कितना हो जाएगा, v cos 53 डिग्री होगा कि नहीं होगा, और ये क्या हो जाएगा, v sin 53 डिग्री। क्लियर है मेरी बात? तो v cos 53 बेसिकली किसके बराबर है, 5 के बराबर है, तो हम लोग लिख सकते हैं v cos 53 degree is equal to कितना हो जाएगा, 5। अच्छा, अब v cos 53 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, ये बात मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया कि tan 53 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, 4/3। तो cos 53 डिग्री का वैल्यू कितना हो जाएगा, v इंटू, सॉरी यहाँ 5 नहीं होगा, टेन, 10 मीटर पर सेकंड होगा, सॉरी मैंने गलत लिख दिया था, 10 मीटर पर सेकंड से अपने मूव करा रहे थे, 10 है, तो ये भी कितना मूव करेगा, 10 metre, 10 equal to v cos 53 degree. V cos 10 equal to कितना हो जाएगा, v cos 53 डिग्री, तो 10 इजकल टू कितना हो जाएगा, v into three by five, मतलब v की वैल्यू कितनी आ गई, 50 by 3 metre पर सेकेंड। क्लियर है? V की वैल्यू कितनी आ गई, fifty fifty by three metre पर सेकेंड। मतलब अगर देखा जाए तो एक चीज बात हमें समझ में आया कि अगर स्ट्रिंग हो और स्ट्रिंग की लेंथ कांस्टेंट हो तो, तो स्ट्रिंग पे हर एक जगह की वेलोसिटी कैसी होगी, सेम होगी। कैसी होगी, सेम होगी। समझ में आई बात? तो स्ट्रिंग के हर एक पॉइंट में वेलोसिटी सेम होगी अलोंग द स्ट्रिंग। तो ये 10 10 10 यहाँ पे कितना होगा, 10 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। और इस तरह से हम लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। उसी तरह से अगर देखा जाए तो दूसरा क्वेश्चन की बात करें हम लोग तो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं।
मान लेते हैं, ऐसा मान लेते हैं, ऐसा आपने पहला वाला क्वेश्चन भी देखा होगा कहीं पे, ठीक है। इस तरह से दोनों को अटैच कर रखा है और इन दोनों को भी अटैच कर रखा है, ठीक है। और यहाँ पे एक मान लेते हैं और इस तरह से इसको हमने दे दिया 10 मीटर पर सेकेंड, तो इसके बीच का एंगल 53 मान लिया हमने। तो अब ये सोचो कि जब मैं इसको 10 मीटर पर सेकेंड दिया, इस क्वेश्चन को अगर करना चाहेंगे तो आप कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> एक बार पॉज कर ले, फिर इसका सॉल्यूशन देखें आप, या <clears throat> फिर आप देखें। देखिए अगर 10 मीटर पर सेकेंड है तो आपने अभी स्टडी किया कि अगर स्ट्रिंग कांस्टेंट हो तो अलोंग द स्ट्रिंग वेलोसिटी कैसा होता है, सेम होता है। ये 10 मीटर पर सेकंड है, इसका मतलब इस पॉइंट का भी वेलोसिटी कितना है 10 मीटर पर सेकंड, इस वाले का भी कितना है 10 मीटर पर सेकंड, इस वाले का भी कितना है 10 मीटर पर सेकंड, इसका भी कितना है 10 मीटर पर सेकंड। मतलब क्या, हर एक पॉइंट में कितना है 10 मीटर पर सेकंड। इसका मतलब क्या, इस डायरेक्शन में कितना है 10 मीटर पर सेकंड। क्लियर है मेरी बात? अगर ये 53 डिग्री बनाता है तो आप बताओ कि आपका इसका, मैंने दूसरा क्या बोला था कि find out the intention of the motion of the जो भी बॉडी है। जैसे इस बॉडी का इंटेंशन किस में निकालना है मुझे, वेलोसिटी, इसकी वेलोसिटी निकालना है, तो इसकी वेलोसिटी निकालना है, इसका इंटेंशन ऑफ motion किधर है बताओ बताओ। इसका इंटेंशन ऑफ motion कैसा दिख रहा है, राइट में, तो इसका इस डायरेक्शन में वेलोसिटी मान लेते हैं वी मीटर पर सेकंड है, कितना है वी मीटर पर सेकंड है, तो 10 मीटर पर सेकंड, तो 10 मीटर पर सेकंड मतलब क्या, वी का एक कंपोनेंट किधर होना चाहिए, 10 मीटर पर सेकंड के अलोंग होना चाहिए। तो मतलब क्या लिख सकते हैं, v cos 53 degree is equal to 10, ठीक है। और v is equal to क्या लिख सकते हैं, 10 अपॉन v is equal to क्या लिख सकते हैं, 10 अपॉन कॉस 53 डिग्री, ये हमारा आंसर, ठीक है। तो इस तरह से जो क्वेश्चन दे जा, दिया जाए और स्ट्रिंग का हो और वेलोसिटी का रिलेशन निकालने के लिए दिया जाए तो आपको ये क्वेश्चन ऐसे आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं हम लोग, सपोज करें देखा जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मान लेते हैं कि ऐसा हमने एक ब्लॉक लिया, ठीक है, मान लेते हैं इसकी वेलोसिटी मान लेते हैं टेन मीटर पर सेकेंड, ठीक है, इसको मान लेते हैं थर्टी सेवन डिग्री, इसका मान लेते हैं फिफ्टी थ्री डिग्री, तो और ये ए ब्लॉक है और ये बी ब्लॉक है, ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं। अब आपसे बोला गया कि find out the velocity of B, कैसे करेंगे? तो थोड़ा सा एक बार पॉज कर लें, पॉज करने के बाद देखें, फिर सॉल्यूशन करें और फिर इसको मैच करें। देखिए अगर मुझे इस तरह का क्वेश्चन दिया हो तो सबसे पहले तो ये देखो कि, कि ये स्ट्रिंग पे इसकी इस, इस स्ट्रिंग के अलोंग वेलोसिटी कितनी है, सबसे पहले चीज़ तो ये फाइंड आउट करें, क्योंकि मुझे ये पता है कि यहाँ से यहाँ तक का लेंथ चेंज नहीं होगा, ये तो कांस्टेंट ही होगा। मान लेते हैं x one plus x two equal to क्या हो जाएगा, कांस्टेंट होगा। तो ये टोटल लेंथ क्या है, इसका कांस्टेंट है। तो इसका मतलब क्या है कि अलोंग द स्ट्रिंग वेलोसिटी कैसा होना चाहिए, सेम होगा। मतलब कि अगर मुझे ये वेलोसिटी दिया है तो इसका एक कंपोनेंट किस डायरेक्शन में निकाल दे, इस डायरेक्शन में निकाल दे। इसका मतलब अगर हम बात करें तो इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करें, एक्सटेंड करने के बाद देखें एक दिस और एक डैट, ठीक है। अगर ये मान लेते हैं ये अगर 37 डिग्री है, तो ये 37, तो ये भी 37 डिग्री, तो ये भी कितना हो जाएगा 37 डिग्री होगा कि नहीं होगा। तो ये वाला कितना हो जाएगा, अगर देखा जाए तो अलोंग द स्ट्रिंग बात करते हैं हम लोग, एक मिनट, ये ब्लॉक है और इस ब्लॉक को थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं, ये वाला हमको डायरेक्शन चाहिए और इसका मेन डायरेक्शन किधर है, इधर है। तो इसका एक कंपोनेंट किधर होगा, इधर होगा, और दूसरा कंपोनेंट कैसा होगा, ऐसा होगा। ये अगर 37 डिग्री है इसके साथ तो ये वाला भी कितना हो जाएगा, 37 डिग्री होगा, होगा कि नहीं होगा। ये 37 डिग्री, तो इसका एक कंपोनेंट ये कितना है, 10 मीटर पर सेकेंड, तो ये कितना हो जाएगा, 10 कॉस 37 डिग्री। तो 10 इंटू कॉस, कॉस 37 डिग्री की वैल्यू क्या हो जाएगी बताओ, तो ये हो जाएगा फोर बाय फाइव, तो ये कितना हो जाएगा 16 मीटर पर सेकेंड। तो ये कितनी, इसमें इस डायरेक्शन में इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, 16 मीटर पर सेकेंड। तो इस पॉइंट पे भी कितना है, 16 मीटर पर सेकेंड। तो इस पे कितना है, 16 मीटर पर सेकेंड। तो इस पे भी कितना होगा, 16 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पे भी कितना होगा, 16 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पे भी कितना होगा, 16 मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पे भी कितना होगा, 16 मीटर पर सेकेंड। होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा, समझ में आया। तो इसका मतलब अगर इस ब्लॉक की वेलोसिटी इस डायरेक्शन में 10 मीटर पर सेकेंड है, गड़बड़ किया क्या, अच्छा यहाँ गड़बड़ कर दिया, सॉरी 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 सॉरी, एक मिनट यार, इस क्वेश्चन को ऐसे इरेज ही कर देते हूँ। मान लेते हैं कि इस तरह से हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ ए ब्लॉक ले लेते हैं, यहाँ बी ब्लॉक ले लेते हैं, ठीक है।
ठीक है, ये ब्लॉक है, ये बी ब्लॉक है, इसकी वेलोसिटी हमने दे दिया 10 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो अब मुझे फाइंड आउट करना, find out, find out velocity of B block. ठीक है, अब सबसे पहले इस क्वेश्चन को करने से पहले देखा जाए तो यहाँ पे 10 मीटर पर सेकेंड और ये अलोंग द, मतलब अगर ये यहाँ से यहाँ तक रस्सी कैसा है, कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट है, तो ये बातें हमें क्लियर है कि every point on a string is velocity कैसा होना चाहिए, कांस्टेंट सेम होना चाहिए। अगर मान लेते हैं इस डायरेक्शन में वेलोसिटी कुछ होगा तो वही डायरेक्शन में यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, इस पॉइंट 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 पे, हर एक पॉइंट पे वेलोसिटी कैसी होगी, सेम होगी। अगर बात किया जाए तो यहाँ से अगर मान लेते हैं इस कंपोनेंट का निकाला जाए तो इस डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी है, इस डायरेक्शन में वेलोसिटी है 10 मीटर पर सेकेंड। अगर मान लेते हैं ये 37 डिग्री एंगल है और ये 53 एंगल डिग्री एंगल दिया हुआ है आपको, तो ये 37 डिग्री को हम लोग, अ, डिवीजन करें तो ये देखिए, देखा जाए तो 37 डिग्री, तो ये भी एंगल कितना हो जाएगा 37 डिग्री। तो ये 37 डिग्री अगर इसका मेन वेलोसिटी किधर है, इधर है, तो एक डायरेक्शन ये हुआ तो दूसरा डायरेक्शन कैसा होगा, ऐसा कुछ होगा, क्योंकि ये और ये आपस में कैसा होना चाहिए, परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो अब मान लेते हैं ये इस वाले, इस वाले कंपोनेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वी, अ, इस वाले कंपोनेंट की जो वैल्यू हो जाएगी वो कितना हो जाएगा, इस वाले वैल्यू कितना हो जाएगा, 10 cos 37 degree is equal to कितना हो जाएगा, 10 इंटू कॉस 30 डिग्री का वैल्यू कितनी होती है, कॉस 30 फोर बाय फाइव, पाँच दूनी दस, मतलब 8 मीटर पर सेकेंड। तो अगर मान ले इस डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी है, 8 मीटर पर सेकेंड, कितनी है, 8 मीटर पर सेकेंड, तो हर एक पॉइंट पे कैसा होगा, 8 मीटर पर सेकेंड। इस पॉइंट पे भी कितना होगा, 8 मीटर पर सेकेंड, तो मतलब इस पॉइंट का भी वेलोसिटी कितना होगा, 8 मीटर पर सेकेंड। बात समझ में आ रहा है कि अलोंग द स्ट्रिंग वेलोसिटी कैसी होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो अगर इस स्ट्रिंग में मैं वेलोसिटी निकालूं in the direction of this, तो इस डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी आ रही है, 8 मीटर पर सेकंड। इसका मतलब हर एक पॉइंट पे, इस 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 पॉइंट पे, हर एक पॉइंट पे वेलोसिटी कैसी होनी चाहिए, सेम होना चाहिए। इसका मतलब ये इसकी भी वेलोसिटी इस पॉइंट पे कितनी होनी चाहिए, वेलोसिटी 5 होना चाहिए, अरे 8 मीटर पर सेकंड होना चाहिए इन द डायरेक्शन। क्लियर है मेरी बात? अब देखो मैं आपसे फिर से पूछूं कि इसका इंटेंशन ऑफ motion कैसा होगा, इसका भी इंटेंशन ऑफ motion इसी डायरेक्शन में होगा। इसका एक कंपोनेंट किधर होगा, 8 मीटर पर सेकंड की तरफ होगा। इसका मतलब अगर देखा जाए तो 8 इजकल टू क्या लिख सकते हैं, 8 इजकल टू अगर मान लेते हैं इसकी वेलोसिटी v है तो v इसका एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, v cos 53 डिग्री। तो 8 इजकल टू क्या हो जाएगा, v cos का वैल्यू, cos 53 डिग्री का वैल्यू बताओ, cos 53 डिग्री का वैल्यू, cos 53 डिग्री का वैल्यू हो जाएगा थ्री बाई फाइव, ये कितना हो जाएगा forty by three is equal to V, मतलब v is equal to कितना हो जाएगा forty by three metre पर।
थ्री बाई फाइव याद है आपको, मैंने अभी बताया था आपको कि टेन थर्टी सेवन डिग्री और टेन फिफ्टी थ्री डिग्री दोनों का वैल्यू बताया था, इसका बताया था थ्री बाई फोर, इसका बताया था फोर बाई थ्री। ये बात हमेशा याद रहना चाहिए आपको, ठीक है। अगर कॉस की बात करें तो कॉस फिफ्टी थ्री डिग्री ये क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन में फाइव, ये सॉल्व कर लेंगे, forty by three metre per second इसकी वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है मेरी बात, समझ में आ गया? ठीक है। इसी तरह से देखा जाए तो और बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें मिलेंगे आपको, तो हर एक पे यही फॉर्मेट लगाना है हमें। एक चीज हमेशा याद रखना है कि ऑन स्ट्रिंग अगर टाइट हो और दोनों के बीच का डिस्टेंस चेंज ना हो तो वेलोसिटी कैसी होगी, अलोंग द स्ट्रिंग सेम होगी। कैसी होगी? सेम होगी। इस बात को हमेशा याद रखना है। अब इसी में आता है एक पुली ब्लॉक सिस्टम। क्या आता है? पुली, पुली ब्लॉक सिस्टम। अगर पुली ब्लॉक सिस्टम की बात किया जाए तो सपोज करो, मान लेते हैं कि ऐसा एक पुली है और ये ए ब्लॉक है और ये बी ब्लॉक है। अच्छा है कि नहीं है, ये बात समझ में आया। अगर मैं आपसे बोलूं कि ये 10 मीटर पर सेकेंड से नीचे जा रहा है, ये कितने से जा रहा है, 10 मीटर पर सेकेंड से नीचे जा रहा है, तो ए की वेलोसिटी बताओ। तो आप क्या बताओगे कि सर ये इसकी वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकेंड ऊपर होगा। क्यों बोला आपने? एक कंसेप्ट तो हमने सीखा कि ये और ये यहां से यहां तक का लेंथ क्या चेंज कर रहा है या कांस्टेंट है, ये पूरा लेंथ यहां से यहां तक क्या हो जाएगा, कांस्टेंट ही है, कोई उसमें एक्सटेंशन नहीं हो रहा है ना ही स्लैग हो रहा है। तो इसका मतलब क्या है, ये 10 मीटर पर सेकंड तो होगा ही हर एक पॉइंट वेलोसिटी, लेकिन ये ऊपर के डायरेक्शन में हमने कैसा बोला कि अगर ये नीचे जा रहा है तो ये ऊपर जाएगा, ये अपने कॉमन सेंस के सोच से बोला। लेकिन इसका छोटा सा प्रूफ भी है। अगर सपोज करें कि ये डिस्टेंस किसके रिस्पेक्ट में एक्स वन, अगर मान लीजिए कि ये वाले पुली को सोचा जाए, ये पुली के रिस्पेक्ट में क्या करेगा, ये अपनी डिस्टेंस को चेंज करेगा कि नहीं करेगा, करेगा। ये भी क्या करेगा, चेंज करेगा, करेगा। तो एक्स वन एक्स टू और ये वाला जो चीज है इसको कांस्टेंट बोलता जाए, बोला जाए, या कांस्टेंट की जगह पे हमने उसको मान लेते हैं कुछ नाम दे दिया, ये वाला लेंथ, ये एल, क्या ये ले एल चेंज होगा क्या? ये हमेशा कांस्टेंट रहेगा, चाहे ये यहां से यहां आए और यहां से यहां जाए। मतलब अगर कहा जाए कि x one plus x two, तो इसको क्या लिख सकते हैं, x one plus x two plus L is equal to क्या हो जाएगा, कांस्टेंट होगा कि नहीं होगा? होगा ना, ये बात समझ में आ रहा है। X one plus x two plus L is equal to क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। इसका डिफरेंशिएशन सेट कर दो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो d x one by d t plus d x two by d t plus d L by d t equal to d constant by d t लिख सकते कि नहीं लिख सकते? लिख सकते हैं sir. D x one by d t, d x two by d t, d L by d t equal to d C by D T लिख सकते हैं। D x one by D T को क्या लिख सकते हैं? वी वन लिख सकते हैं, plus D x by D two क्या लिख सकते हैं? वी टू लिख सकते हैं। लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। और फिर ये D I by D T क्या हो जाएगा? जीरो, क्योंकि कांस्टेंट का differentiation with respect to time कितना होता है? जीरो। ये भी कांस्टेंट का कितना हो जाएगा? जीरो। तो वी वन इजकल टू क्या लिख सकते हैं? Minus we to. अगर वी वन की वेलोसिटी कितनी दे रखी है, अगर मान लेते हैं वी टू की वेलोसिटी कितनी दे रखी है, माइनस, तो ये वाला कैसा होगा? ऊपर पॉजिटिव। अगर इसको आपने माइनस माना, इसको पॉजिटिव माना तो ये निगेटिव हो जाएगा। समझ में आया बात? समझ में आया प्रूफ? ठीक है। उसी तरह से ये तो मान लेते हैं कि पुली कैसा था, स्टेशनरी था, पुली क्या था, मूव नहीं कर रहा था, ठीक है ना। अगर मान लो कि मैं पुली को भी मूव करा दूं, जैसे मैं मान लो कि पुली को भी मूव करा दूं, जैसे बात किया जाए कि मान लेते एक पुली लिया और उस पुली की भी वेलोसिटी दे दी, पुली में भी वेलोसिटी दे दी, वेलोसिटी मान लो वेलोसिटी ऑफ पुली मान लेते हैं, ठीक है, और इसके साथ अटैच कर दिया दो, इस तरह से, एक ए और एक बी। क्लियर है। अब यहाँ पे देखो, अगर यहाँ पे देखा जाए, यहाँ पे देखा जाए तो वेलोसिटी ऑफ पुली और वेलोसिटी ऑफ ए और वेलोसिटी ऑफ बी, मान लेते हैं कि ये भी वेलोसिटी ऊपर भी जा रहा है और ये भी जा रहा है ऊपर, ठीक है, एक ही डायरेक्शन मान लेते हैं, ये भी ऊपर जा रहा है, ठीक है। अब थोड़ा सा अगर बात किया जाए, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस किसके रिस्पेक्ट में चेंज करेगा? अगर वेलोसिटी ऑफ पुली की बात किया जाए तो अगर हम इसको इस तरह लिख सकते हैं कि वेलोसिटी ऑफ, अगर, अगर डिस्टेंस की बात किया जाए तो ये डिस्टेंस क्या है, इसके रिस्पेक्ट में चेंज करेगा, और ये भी क्या करेगा, इसके रिस्पेक्ट में चेंज करेगा, मान लेते हैं, ठीक है। तो अगर velocity of, velocity of A with respect to pulley, अगर मैं चीटा बन के यहाँ पे बैठ जाऊं या तुम यहाँ पे बैठ जाओ, अपना फ्रेम ऑफ रेफरेंस इधर रख लो और इसको इसके रिस्पेक्ट में बात करें तो velocity of A with respect to pulley is plus velocity of B with respect to pulley equal to कैसा होगा, कांस्टेंट होगा। तो velocity of A minus velocity of P plus velocity of B minus velocity of P equal to क्या लिख सकते हैं, zero. तो velocity of A plus velocity of B equal to क्या लिख सकते हैं, टू बी पी। तो velocity of P equal to क्या लिख सकते हैं, velocity of A plus velocity of B by two. अगर इस तरह से चीजें दिया जाए, अब ये बात तो आपको क्लियर है ना कि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस कैसा है, कांस्टेंट है। तो इसको लिखने का एक दूसरा भी तरीका है कि x with respect to P plus x with respect to one मान लेते हैं, इसको एक्स टू मान लेते हैं with respect to P equal to कैसा है, कांस्टेंट है। डिफरेंशिएशन चेक करो तो d x one A P plus d x d V two V P कौन सा जीरो, ये वाला इसके बराबर हो जाएगा। तो मतलब velocity of A with respect to P is equal to क्या हो जाएगा, velocity of B with respect to P minus में, तो velocity of A minus velocity of P is equal to minus time velocity of B plus V P. ये इसको इधर ले आओ तो V A plus B B equal to two V P, तो V A plus V B by two is equal to क्या हो जाएगा, वी पी। बात समझ में आ रहा है? बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इस तरह का सिचुएशन है। मान लेते हैं कि इस तरह से सोच लो या इस तरह से सोच लो, क्योंकि velocity of pulley with respect to A change हो सकता है, velocity of pulley with respect to B change कर सकता है, लेकिन ये टोटल क्या हो जाएगा, कांस्टेंट होगा, क्योंकि डिस्टेंस, क्योंकि ये वाला जो स्ट्रिंग है टोटल वो कैसा है, कांस्टेंट है, वेरिएबल नहीं है। मतलब ये यहाँ से यहाँ तक स्ट्रिंग कैसा है, कांस्टेंट है ना, स्ट्रेच या स्लैक नहीं हो पा रहा है। तो इस तरह से हम इसको सोच सकते हैं, वेलोसिटी ऑफ पुली हम इस तरह से निकाल सकते हैं, ठीक है। इसी में आपको एक क्वेश्चन दिया जाएगा, मान लेते हैं, सपोज कीजिए कि ये क्वेश्चन दिया इस तरह से, ये ए है, ये बी है और ये सी है। अब आप इस पे मान लो वेलोसिटी दे दिया, ये आ, मान लेते फोर मीटर पर सेकेंड, और इसकी वेलोसिटी इधर दे दिया टू मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो आपसे पूछा गया find out the velocity of B, कैसे करेंगे आप? थोड़ा सा एक मिनट के लिए पॉज कर ले और फिर इस क्वेश्चन को देखें और फिर सॉल्यूशन देखें। तो देखिए इस क्वेश्चन में सिंपल सा एक चीज देखो, कॉमन सेंस है कि अगर ये फोर मीटर पर सेकेंड से जा रहा है तो ये वाला कितना से जाएगा, नीचे जाएगा, किससे, फोर मीटर पर सेकेंड से। अभी हमने इसका प्रूफ किया कि अगर स्ट्रिंग सेम हो तो वेलोसिटी भी सेम होती है और अपोजिट डायरेक्शन में होती है, होती कि नहीं होती है, फोर मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब इस पुली की बात करें तो इस पुली की बात करें तो वी हमें ये पता है V B plus V C by two is equal to velocity of pulley, ये फॉर्मूला आपने हमें ड्राइव किया। तो वेलोसिटी ऑफ पुली तो क्या लिख सकते हैं, वेलोसिटी ऑफ पुली क्या दिया है फोर, वेलोसिटी ऑफ सी और डाउनवर्ड को पॉजिटिव मान रखा है तो positive plus V B by two, तो V B equal to four into two minus two लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते, चार दो और माइनस टू, तो वी वी की वेलोसिटी कितनी हो गई एट माइनस टू, मतलब वी वी इक्वल टू कितना हो गया सिक्स मीटर पर सेकेंड। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे। सपोज करो कि अगर इसी को सॉल्व करने के लिए इसमें थोड़ा सा क्या होता है, थोड़ा डिफिकल्टी आ जाती है, इसलिए कि चीज़ों क्या होता है, मतलब थोड़ा सा इसमें एक शॉर्ट मेथड की बात करते हैं हम लोग, जिसको हम लोग बोलते हैं पॉइंट मेथड। क्या बोलते हैं? पॉइंट मेथड। इसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका मैं बताता हूँ, दूसरा पॉइंट मेथड।
ये पॉइंट मेथड क्या होता है, ये बहुत ही इस सॉल्यूशन को हम लोग वन लाइन सॉल्यूशन में कर सकते हैं, वन लाइन सॉल्यूशन कर सकते हैं इसका। तो इस तरह का एक मैं बताता हूँ, इस पर हम लोग एक दो इलस्ट्रेशन भी करेंगे और ये चीज़ें अगर आपको समझ में आ गया तो आप समझ लो कि मतलब इसमें आपको अच्छे से कोई भी क्वेश्चंस नहीं छूटेंगे। जैसे वैसे mechanics में जो है ना लॉट ऑफ क्वेश्चंस बनते हैं, लेकिन आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के तरीके कंसेप्ट पता होना चाहिए। उस तरह के कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसको सॉल्व कर सकते हो, बस आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर मान लेते हैं कि पॉइंट मेथड की बात करते हैं, सपोज करो कि मैंने अभी आ, ऐसा मान लेते हैं कि ये वाला ब्लॉक चल रहा था, ठीक है, उसी को प्रूफ करते हैं, और ये ए है और ये बी है, ये ए है और ये बी है। अब ये वेलोसिटी ऑफ पुली है <clears throat> और ये वेलोसिटी ऑफ ए मान लेते हैं, ये वेलोसिटी ऑफ बी मान लेते हैं, अपवर्ड ही डायरेक्शन में मान लेते हैं, मान लेते हैं। अच्छा, अब इसमें देखो कि पॉइंट मेथड क्या होता है। पॉइंट मेथड में ये कहा गया, पॉइंट मेथड में ये कहा गया कि जिस भी बॉडी से जो चीज अटैच है, मान लेते हैं ये बीपी अटैच है, तो इसका मतलब ये पॉइंट, सबको पॉइंट को मार्क्स कर लो, ये पॉइंट और ये पॉइंट कैसा है, बीपी इस वाले पुली से अटैच है, तो इसको ऊपर ले जाने वाला कौन है, वेलोसिटी ऑफ पुली, जो पुली की वेलोसिटी होगी। उसी तरह से इस पे भी मार्क्स कर ले पॉइंट, इस तरह से पॉइंट मार्क्स कर ले, और पॉइंट मार्क्स करने के बाद, पॉइंट मार्क्स करने के बाद ये देखे, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट किससे अटैच है, पुली से, ये वाला पॉइंट किससे अटैच है, पुली से, ये वाला पॉइंट किससे अटैच है, ए से, ये पॉइंट, ये वाला पॉइंट क्या है, अटैच है बी से। इसका मतलब इस पॉइंट की वेलोसिटी कितनी होगी, वेलोसिटी ऑफ पुली। इस वाले पॉइंट का कितना होगा, वेलोसिटी ऑफ पुली। इस वाले पॉइंट का वेलोसिटी कितना होगा, वेलोसिटी ऑफ ए, जो जितना वेलोसिटी ऑफ ए का होगा। इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, वेलोसिटी ऑफ बी। अब देखो, अब इसमें थोड़ा सा कंसेप्ट लगाओ कि अगर ये वाला लेंथ ऊपर चला, ये ऊपर वाला पॉइंट चला, तो ये वाला लेंथ क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है सर, हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये वाला पॉइंट अगर इस वाले लेंथ को क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है कि डिक्रीज कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, कर रहा है ना कर रहा है। तो ये वाले वेलोसिटी, ये वाला वी वेलोसिटी ऑफ पी इस वाले लेंथ को क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, तो इंक्रीज कर रहा है तो उसको हम प्लस लिखेंगे, और जब निगेटिव आएगा, जब वो डिक्रीज करेगा लेंथ को, तो हम उसमें निगेटिव लिखेंगे। तो मतलब अगर देखा जाए कि velocity of P, velocity of P कैसा है, इस वाले लेंथ को इंक्रीज कर रहा है तो वेलोसिटी ऑफ पी। ये वाला पॉइंट क्या कर रहा है, इस वाले लेंथ की बात करते हैं, ये वाला लेंथ क्या कर रहा है, ये वाला वेलोसिटी क्या कर रहा है, इस लेंथ को डिक्रीज कर रहा है, तो minus V B V A.
ये वाला लेंथ वेलोसिटी ऑफ पी को, ये, ये इस वाले लेंथ को क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, तो वेलोसिटी ऑफ पी। इस वाले लेंथ को क्या कर रहा है, ये डिक्रीज कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, velocity of B equal to क्या लिखेंगे, जीरो। तो velocity of P plus velocity of P is minus velocity of A minus velocity of B equal to zero. Velocity of P equal to क्या होगा, V A plus V B equal to velocity of P equal to क्या हो जाएगा, V A plus V B upon. बात समझ में आया? देखिए ये एक वन लाइन सॉल्यूशन है, बहुत बड़े से बड़े क्वेश्चंस को इसको हम आसानी से कर सकते हैं। इस वाले क्वेश्चंस को ही करने की कोशिश करो। देखो जैसे क्वेश्चन हम लोग लेते हैं, ये बात कंसेप्ट समझ में आया कि नहीं आया? आया कि दोबारा समझाऊं कि अगर मान लेते हैं कि किसी भी पुली को हम कुछ वेलोसिटी दें तो इसके उस पर क्या करें, सारे पॉइंट को मार्क्स कर ले और उस पॉइंट की वेलोसिटी जिस चीज़ से अटैच है वो उसके, उसके बराबर होगा। तो मान लेते हैं ये वाला पॉइंट पुली से अटैच है तो इसकी वेलोसिटी कितना होगी, पुली के बराबर होगा। इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, पुली के बराबर होगा। ये वाला एप्लीकेशन हमेशा किसमें अप्लीकेबल होगा, एक ही स्ट्रिंग में, अलग अलग स्ट्रिंग में नहीं होगा। फिर अलग अलग स्ट्रिंग में उसकी वेलोसिटी निकाल के फिर उसको करेंगे सॉल्व। लेकिन ये एक ही स्ट्रिंग होगा तो इसमें ऐसा लगा, जैसे ये देखो यहाँ से यहाँ तक स्ट्रिंग कैसा है, सेम है। तो इस तरह से इसको क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये वाला क्या करेगा, इसकी वेलोसिटी को इस वाले इस वाले लेंथ को ये वेलोसिटी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। ये वाला वेलोसिटी इस वाले लेंथ को क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। ये वाला क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। ये वाला क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। तो वीपी क्या किया, इंक्रीज किया। वीपी क्या किया, इंक्रीज किया। वीए क्या किया, डिक्रीज किया, तो इसलिए माइनस लिखा और ये भी माइनस लिखा। और ये लेंथ ऐसा क्या है, कांस्टेंट होता है, इसलिए हम इसके बराबर क्या लिखते हैं, डी क्योंकि D X by D L D constant by D T कितना हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ठीक। अब इसी मेथड से हम लोग कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। देखिए ऐसा ले लेते हैं।
ऐसा ब्लॉक ले लेते हैं, ठीक है। ये ए ब्लॉक है और ये बी ब्लॉक है। अब आपसे पूछा जाए, अगर मान लीजिए ए वेलोसिटी से बी वेलोसिटी से जा रहा है तो ये कितनी वेलोसिटी से जाएगा? What is the velocity of B? B की वेलोसिटी निकालें, what is the velocity of B. अगर इसकी वेलोसिटी भाई मान लेते हैं फाइव मीटर पर सेकेंड है, इसके निकालनी। अगर नॉर्मल मेथड से करेंगे तो थोड़ा सा डिफिकल्टी लगेगा, थोड़ा सा सॉल्यूशन करने पड़ेंगे, X one X two X three इस तरह से मानना पड़ेगा, फिर सबको सॉल्व करना पड़ेगा। आप पॉइंट मेथड की बात करो तो पॉइंट मेथड की बात करो तो देखो ये वाला अटैच, ये वाला किससे अटैच है? इससे अटैच है, है कि नहीं है? ये वाला इससे अटैच है, इसका मतलब ये इसकी वेलोसिटी कितनी है? जीरो। ये भी इससे अटैच है तो इसकी मतलब इस पॉइंट की वेलोसिटी कितनी है? जीरो। ये भी इससे अटैच है तो इसके इस पॉइंट की वेलोसिटी कितनी है? जीरो। ये बात तो क्लियर है, क्योंकि ये वाला मूव नहीं कर रहा है, ये वाला भी मूव नहीं कर रहा है, ये वाला भी मूव नहीं कर रहा है, तो मूव कौन कर रहा है? ये कर रहा है और ये कर रहा है। तो इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? किससे अटैच है? वी से, तो इसकी वेलोसिटी वी भी हो जाएगा। ये भी किससे अटैच है? बी से, तो इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी? वी भी हो जाएगा। इसका वेलोसिटी कितना है? बी भी, तो इसके भी से अटैच हो जाएगा। ये भी कितना से हो जाएगा? वी भी से अटैच हो जाएगा। तो इसका मतलब कि सबसे पहले तो ये आपको करना है कि पॉइंट मार्क्स कर लेने हैं। पॉइंट्स मार्क्स हमने कर दिया, किया कि नहीं किया? देखो हर एक जगह पॉइंट मार्क्स कर दिया। पॉइंट मार्क्स करने के बाद देखो वो पुली किससे अटैच है। अब देखो कि ये किससे अटैच है, ये जो बंधा हुआ है इससे। तो अगर मान लो कि इसकी वेलोसिटी क्या ये मूव कर रहा है क्या? नहीं कर रहा। इसका मतलब इस वाले पॉइंट और इस पॉइंट की वेलोसिटी कितनी होगी? जीरो होगी, क्योंकि पुली की वेलोसिटी कितनी है? जीरो है इस कंडीशन में। यहाँ पर भी वेलोसिटी और यहाँ पर वेलोसिटी कितनी होगी? जीरो होगी। तो यहाँ और यहाँ की बात करें तो ये वाला वेलोसिटी किधर जा रहा है? मान लेते हैं कि ऊपर जा रहा है, मान लेते हैं कि ये ब्लॉक ऊपर जा, ऊपर की तरफ जा रहा है। तो सपोज करो तो ये वाला पुली क्या करेगा? इसकी वेलोसिटी देगा, तो ये वेलोसिटी कितना हो जाएगा? वेलोसिटी ऑफ बी। ये वाला भी पुली को देगा कितना? वेलोसिटी ऑफ बी। ये वाला भी कितना देगा? वेलोसिटी ऑफ बी। और ये भी कितना देगा? वेलोसिटी ऑफ बी, क्योंकि ये पुली मूव कर रही है। बात समझ में आ रहा है? तो अब ये वेलोसिटी अगर इस वाले, इस वाले पॉइंट की बात करें तो ये क्या कर रहा है? इस वाले पॉइंट की बात करें तो ये क्या कर रहा है? इसकी वेलोसिटी को क्या कर रहा है? इंक्रीज कर रहा है। इंक्रीज कर रहा है, इसका मतलब वेलोसिटी ऑफ ए पॉजिटिव होगा। वेलोसिटी ऑफ ए ये क्या कर रहा है? इसको इंक्रीज कर रहा है। ये वाला कितना है? पॉइंट जीरो। ये वाला कितना है? जीरो। ये क्या कर रहा है? अगर सपोज करके ये ऊपर जा रहा है तो ये वाले भी इसको क्या कर रहा है? इस वाले लेंथ को, इस वाले लेंथ को डिक्रीज कर रहा है। ये क्या कर रहा है? वेलोसिटी वी। ये वाला क्या कर रहा है? डिक्रीज कर रहा है। ये वाला भी क्या कर रहा है? ये वाला कितना हो गया? जीरो। ये वाला पॉइंट का कितना हो गया? जीरो। ये वाला क्या कर रहा है? डिक्रीज कर रहा है माइनस वी वी से। और ये वाला कितना कर रहा है? डिक्रीज कर रहा है माइनस वी वी से, इक्वल टू कितना हो जाएगा? जीरो।
V A V A V A, तो minus V A V V V V, तो ये कितना हो जाएगा, V A minus four V V equal to कितना हो जाएगा, जीरो होगा कि नहीं होगा। तो वी ए की वैल्यू कितना दे रखा है आपको, वी ए की वैल्यू फाइव दे रखा है, तो five equal to minus four V V, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, ये प्लस आ जाएगा इधर, होगा कि नहीं, इधर जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो वी वी इजकल टू कितना हो जाएगा, फाइव बाई फोर मीटर पर। देखा आपने कितना आसान है, कितनी भी कॉम्प्लिकेटेड क्यों देखा। लेकिन देखो ये वाला इक्वेशन जब भी यूज किया गया था, देखो यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, स्ट्रिंग कैसा है, सेम है, एक ही स्ट्रिंग है। अलग स्ट्रिंग होगा तो चेंज हो जाएंगे चीज़ें, फिर उसको V A plus V B two निकालना पड़ेगा। ठीक है, समझ में आई बात? ठीक है, अब एक अलग वाला भी करके दिखाता हूँ मैं आपको। अब अलग वाली देखो, मान लेते हैं कि ये ब्लॉक और यहाँ पे मैंने एक लगा दिया, जो अभी मैंने क्वेश्चन सॉल्व किया था जस्ट पहले। ये देखो ये स्ट्रिंग अलग है, ये यहाँ से यहाँ तक एक स्ट्रिंग है और दूसरा स्ट्रिंग यहाँ से यहाँ तक है, है कि नहीं है? अलग अलग है दोनों, है कि नहीं है? दोनों अलग है। बात समझ में आ रहा है, दोनों कैसा है, अलग है। तो मान लेते हैं ये ए है, ये बी है और ये सी है। सपोज करें कि इसकी वेलोसिटी दे रखा है टेन मीटर पर सेकेंड, ठीक है, ये टेन मीटर पर सेकेंड, ये मान लेते हैं टू मीटर पर सेकेंड दे रखा है, ठीक है। तो ये वाले ब्लॉक इसको क्या करेगा, ऊपर की तरफ लेके जाएगा, लेके जाएगा कि नहीं लेके जाएगा, जाएगा। अब ये लेके जाएगा तो ये मान लो टेन से, तो ये भी कितना जाएगा, टेन मीटर पर सेकेंड। इतना बात तो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, समझ में आ रहा है। तो इस, इसको थोड़ा सा अब अलग कर लेते हैं। जैसे ये कितना जा रहा है, टेन मीटर पर सेकेंड से, इसमें देखो तो ये वाला ब्लॉक कितना है, बी, और ये कितना है, सी, ठीक है। अगर पॉइंट मेथड यूज करें, अगर पॉइंट मेथड यूज करें तो देखे कि हर एक पॉइंट को काउंट कर ले, यहाँ यहाँ यहाँ। अब इसकी वेलोसिटी कितनी है, टेन मीटर पर सेकेंड। इस पुली की वेलोसिटी कितनी है, टेन मीटर पर सेकेंड। तो ये वाला क्या करेगा, इस वाले, ये, ये वाला क्या है, वेलोसिटी ऑफ पुली, ये वाला क्या है, वेलोसिटी ऑफ पुली, ये velocity of B, velocity of C. तो ये वाला डिस्टेंस क्या करेगा, ये वाला क्या करेगा, डिस्टेंस इंक्रीज करेगा कि डिक्रीज करेगा, इंक्रीज करेगा, तो प्लस टेन। मान लेते हैं कि ये वेलोसिटी नीचे की तरफ जा रहा है, मान लेते हैं ये ऊपर जा रहा था, ये नीचे जा रहा था, अगर जैसे माइनस में आएगा तो आंसर आ जाएगा अपने आप। ये नीचे की तरफ जा रहा है तो ये वाला डिस्टेंस इस वाले को क्या कर रहा है, इस वाला डिस्टेंस, और ये वाला देखो, ये वाला, ये अगर मान लेते हैं ये ये भी नीचे जा रहा है, सपोज करते हैं ये भी नीचे जा रहा है और ये भी नीचे जा रहा है, ये भी नीचे जा रहा है, तो ये वाला लेंथ क्या कर रहा है, इसको इंक्रीज कर रहा है। ये वाला क्या कर रहा है, इसकी भी इंक्रीज कर रहा है। ये वाला लेंथ क्या कर रहा है, इसको इंक्रीज कर रहा है। ये वाला भी क्या कर रहा है, इनको इंक्रीज कर रहा है। इजकल टू क्या हो जाएगा, जीरो। तो ट्वेंटी प्लस वी बी, वी बी कितना है क्या, तो वी बी हमें फाइंड आउट करना है। वी सी हमें दिया हुआ है कितना, two metre per second, two equal to zero. तो वी वी इजकल टू क्या हो जाएगा, बीस प्लस टू कितना हो जाएगा, twenty minus twenty metre per second.
समझ में आई बात? Minus twenty two metre per second. दस मीटर पर सेकेंड से ये वाले लेंथ को क्या किया इसने, इंक्रीज किया। ये वाले लेंथ को क्या किया इसने, इंक्रीज किया। ठीक है, तो ये दस और दस हो गया। ये वाला भी लेंथ क्या कर रहा है, इसको इंक्रीज कर रहा है, इस वाले को क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। अब दूसरा मेथड की बात करते हैं कि वेलोसिटी बी निकालने के लिए, अगर इसको आपने पॉजिटिव माना और इसको मान लो निगेटिव माना, तो V A plus V B by two is equal to V P, ये बात हमें समझ में आता है। तो V A, V A, plus V B is equal to क्या हो जाएगा, वी बी कितना है टेन, तो इंटू टू लिख सकते हैं। और वी बी की वैल्यू क्या लिखा है, अगर तुम आपने पॉजिटिव माना, ऊपर अपर को पॉजिटिव माना तो नीचे वाला क्या हो जाएगा नेगेटिव में, तो V B minus two equal to क्या हो जाएगा ट्वेंटी, तो वी बी इक्वल टू क्या हो जाएगा ट्वेंटी टू मीटर पर सेकेंड। दोनों से हमें आंसर सेम आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इसका मतलब ये क्या है, ये भी मेथड और ये भी मेथड, जो भी मेथड आपको सही लगे आपको एक आना चाहिए। लेकिन ये वाला मेथड क्या होता है, थोड़ा सा आसान होता है। और देखो इसमें बहुत, बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। मान लेते हैं ये कि ए ब्लॉक ये है और इसको ऐसे अटैच कर दिया, हम्म, ऐसा कुछ मान लेते हैं, ठीक है। ऐसा आपने क्वेश्चन भी देखा होगा, ठीक है। ये ए है और ये बी है, इसका मान लेते हैं दस मीटर पर सेकेंड है, तो find out the velocity of A, ये निकालना है। एक सेकंड के लिए आप पॉज कर लो, फिर इस क्वेश्चन को देखो, सॉल्यूशन करो, देखो तो इसका सॉल्यूशन देखो, तो फिर से ये पॉइंट मेथड से करेंगे तो बड़ी सी आसान सा हो जाएगा, एकदम से हो जाएगा। अगर आप दूसरा मेथड लगाओगे तो थोड़ा सा आपको डिफिकल्टी लगेगा। पॉइंट मेथड से आपको देखो थोड़ा सा आपको समझ में आएगा कि ये वाला पॉइंट किससे अटैच है, पुली से अटैच है, और ये वाला पॉइंट, ठीक है, इस वाले पॉइंट में देखो ये बी से अटैच है, इसका भी वेलोसिटी कितना है, बी है, क्योंकि ये भी पुली इससे अटैच है। अगर मान लो कि ये मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में, तो इस पॉइंट की वेलोसिटी कितनी है, दस मीटर पर सेकंड, इसकी कितनी है दस मीटर पर सेकंड, इसकी कितनी है दस मीटर पर सेकंड, इसकी कितनी है वी ए है, इसकी कितनी है वी ए है, इसकी भी कितनी है वी ए है कि नहीं है। इत-, इसका मतलब अगर देखा जाए तो ये वाला पॉइंट इस वाले लेंथ को क्या कर रहा है, इस वाले लेंथ का देखो तो इंक्रीज कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है, तो कर रहा है, तो दस मीटर पर सेकंड। फिर इस वाले लेंथ को क्या कर रहा है, ये इंक्रीज कर रहा है कि नहीं कर रहा है, कर रहा है, तो ये भी कितना दस से, ये वाला भी कितना कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है दस से, प्लस अगर इसी डायरेक्शन की बात करें, अगर इसी की डायरेक्शन की बात करें, ये मूव तो करेगा इसी डायरेक्शन में, तो ये वाला जो है velocity V A V A V A के बराबर हो जाएगा, ये वी ए, ये भी वी ए और ये भी वी ए के बराबर हो जाएगा। अगर दूसरे तरीके में देखा जाए तो अब इसको देखो, ये वाला लेंथ क्या कर रहा था, इंक्रीज कर रहा था, ये वाला लेंथ क्या कर रहा है, पहले देखो ये वाला लेंथ क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, कितने से, वी ए से। ये वाला भी क्या करेगा, लेंथ को डिक्रीज करेगा, कितने से, वी ए से। ये वाले लेंथ को क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, कितना से, वी ए से। इजकल टू कितना हो जाएगा, जीरो। बात समझ में आया? मैंने पहले क्या किया, पॉइंट को मार्क्स किया, पॉइंट से देखो कि इस लेंथ को वो इंक्रीज कर रहा है कि डिक्रीज कर रहा है। तो बी वाला वेलोसिटी क्या कर रहा है, इस वाले लेंथ को इंक्रीज कर रहा है, इसलिए पॉजिटिव लिखा। ये वाले लेंथ को भी क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, पॉजिटिव लिखा। ये अटैच है बी से, इसलिए इस पॉइंट की वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, वेलोसिटी ऑफ बी के बराबर होगा। इसकी पॉइंट किससे अटैच है, बी से, इसके लिए इसका भी वेलोसिटी कितना होगा, वी बी के बराबर होगा। तो ये सारे के सारे क्या कर रहे हैं, डिस्टेंस को इंक्रीज कर रहा है। तो ten plus ten plus ten equal minus V A V A B B लिख सकते, लिख सकते कि नहीं लिख सकते। और ये वाला पॉइंट की बात करें तो ये वाला पॉइंट क्या कर रहा है, इस वाले लेंथ को डिक्रीज कर रहा है, ये वाले लेंथ को क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, इस वाले लेंथ को भी क्या कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है। तो ये minus V A V A V A V A हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस पॉइंट, ये पॉइंट किससे अटैच है, ये वाला पॉइंट ए से अटैच है, ये वाला पॉइंट भी ए से अटैच है, ये वाला पॉइंट भी क्या है, ए से अटैच है। तो सबकी वेलोसिटी कैसी होगी, सेम होगी। बात क्लियर है, समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आ गया सर। तो ठीक है, अब minus three A minus three V A equal to क्या लिख सकते हैं, थर्टी लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? माइनस थर्टी, माइनस ने माइनस को मार दिया, तो वी ए इजकल टू क्या बचा, थर्टी बाय थ्री, मतलब वी ए इजकल टू कितना हो जाएगा, टेन मीटर पर। और दिख भी रहा है सेम स्ट्रिंग सेम तरह से लगा पड़ा है, तो इसकी वेलोसिटी कितनी होगी, सेम ही होगी। बात समझ में आ गया, कोई दिक्कत है क्या? चलो यहाँ तक हम लोग को समझ में लिया। नेक्स्ट में हम लोग क्लास में इससे आगे करेंगे, जो हम लोग पढ़ेंगे वेज कंस्ट्रेंट, थोड़ा सा रिलेटिव motion पढ़ के आना आप, तो ये बातें अच्छे से समझ में आएंगी आपको। ठीक है, थैंक यू।